नमस्कार दोस्तों, विनय की पाठशाला में एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस समय हम लोग कक्षा सात की गणित की EXERCISE सिक्स ए के प्रश्नों को हल कर रहे हैं। उसी के अंतर्गत आज हम लोग प्रश्न नंबर चार करेंगे, जो जो कि इस प्रकार से है, निम्नलिखित समीकरणों को हल कीजिए। तो समीकरण दिया गया है और इसको हमें हल करना है। एक दशमलव पाँच बाई माइनस सात is equal to zero दशमलव जीरो पाँच बाई। तो यहाँ पर बाई हम जो है वो बराबर के इस तरफ लाएंगे तो इसका चिन्ह बदल जाएगा। एक दशमलव पाँच बाई माइनस जीरो दशमलव पाँच बाई बराबर, और ये सात जो है ये बराबर के इस तरफ आ जाएगा तो इसका भी चिन्ह बदल जाएगा, तो ये हो जाएगा प्लस सात। एक दशमलव पाँच में से दशमलव पाँच चला गया तो कितना बचेगा, एक दशमलव जीरो बाई बराबर सात। दशमलव लगाओ या ना लगाओ, एक लिखो या ना लिखो, तो इस तरह से मेरा आंसर आ गया बाई बराबर सात। बहुत ही आसान प्रश्न था दोस्तों। अब दूसरा प्रश्न क्या है, दो दशमलव आठ एक्स इजुकल टू पाँच दशमलव चार प्लस एक्स। अब ये एक्स बराबर के इस तरफ आएगा तो इसका चिन्ह जो है बदल जाएगा, तो दो दशमलव आठ एक्स ये है और ये प्लस एक्स हो जाएगा माइनस एक्स और इधर पाँच दशमलव चार। तो दो दशमलव आठ में से एक एक्स चला गया तो ये बचेगा एक दशमलव आठ एक्स बराबर पाँच दशमलव चार। यहाँ पर एक दशमलव आठ जो है वो सीधा सा मेरा भाग बराबर के दूसरी तरफ जाएगा तो वो भाग में हो जाएगा, तो पाँच दशमलव चार बटे एक दशमलव आठ, दशमलव से यहाँ मेरा दशमलव कट जाएगा क्योंकि एक अंक बाद है और अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तिया चौवन, तो ये सीधा सा मेरा x बराबर तीन आ गया और यही मेरा जो है आंसर है। अब दोस्तों चलते हैं इसके थर्ड पार्ट पर। तो थर्ड पार्ट है जीरो दशमलव पाँच बाई प्लस जीरो दशमलव दो by is equal to zero दशमलव तीन बाई प्लस दो। तो ये बाई जो है ये आएगा बराबर के इस तरफ, तो इधर प्लस का है इधर माइनस का हो जाएगा, तो इधर ये जो दोनों हैं इनको हम जोड़ दे, जोड़ देते हैं तब तक, तो ये हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच और दो सात बाई माइनस जीरो दशमलव तीन बाई और बराबर दो। तो सात में से तीन गए, जीरो दशमलव चार बाई बराबर दो। अब ये जीरो दशमलव चार बराबर के दूसरी तरफ जाएंगे तो ये हो जाएंगे भाग में, तो दो बटे जीरो दशमलव चार। यहाँ पर दोस्तों दशमलव खत्म करेंगे तो ऊपर जो है दस का गुणा होगा, तो ऐसा करते हैं दस का गुणा हम ऊपर नीचे दोनों तरफ कर देते हैं और इसको जो है दस का दो में हो जाएगा बीस और ये नीचे एक जीरो जो है दशमलव में दशमलव को ख़त्म कर देगी, यानी दस गुणे चार चालीस होगा और एक अंक बाद दशमलव है तो ये चार दशमलव जीरो हो जाएगा। तो इस तरह से जो है ये हो जाएगा बीस बटे चार और ये चार पंचे बीस, तो बाई बराबर पाँच आ गया और यही मेरा जो है आंसर आ गया। बहुत ही इजी प्रश्न है, दशमलव का उपयोग जरूर है बट हमें दशमलव देख के परेशान नहीं होना है, बहुत ही आसान प्रश्न है। अब दोस्तों चौथा पार्ट जो है वो है जीरो दशमलव एक छः bracket five x minus two is equal to zero दशमलव चार एक्स प्लस सेवन। तो एक्स इधर आ जाएगा, इधर जो है दशमलव एक छः का अंदर गुणा कर देंगे तो पहले इसका गुणा इसमें होगा, उसके बाद इसका गुणा इसमें होगा, तो ये सोलह पंचे होता है अस्सी और ये दो अंक बाद दशमलव है तो ये दशमलव अस्सी हो जाएगा, जीरो पहले लग जाएगा, ये एक्स और माइनस का चिन्ह माइनस का लगा दिया, सोलह दूनी बत्तीस और ये दो अंक बाद दशमलव है दशमलव लगा दिया, जीरो लगा दिया, बराबर जीरो दशमलव चार एक्स प्लस सात। ठीक है, अब जो है हम क्या करेंगे, जीरो दशमलव आठ जीरो एक्स और ये जो है ये पूरा का पूरा आ जाएगा बराबर के इस तरफ, तो माइनस जीरो दशमलव चार एक्स बराबर और ये संख्या जो है ये जाएगी बराबर के इस तरफ, तो ये प्लस सात पहले से ही था और ये प्लस जीरो दशमलव तीन दो और आ गया। अब ये दोस्तों यहाँ पे देखो कैसे घटाते हैं, ये साइड में हम आपको बता रहे हैं, दशमलव एट जीरो और दशमलव चार, ऐसे जब भी जोड़ना हो या घटाना हो तो दशमलव के नीचे दशमलव लगा देते हैं, उसके बाद जो भी करना है हम करते हैं। तो चार के आगे कुछ नहीं है तो यहाँ जीरो हो जाएगा, तो सीधा सा जीरो आ गया, आठ में से चार गया चार आ गया, दशमलव चालीस आ गया। तो ये जो है जीरो दशमलव चार जीरो एक्स बराबर और सात में से दशमलव थ्री टू ये कैसे जुड़ेगा इसको भी देख लो, ये है सात और दशमलव जब कहीं नहीं होता है तो आगे होता है दशमलव जीरो और ये दशमलव के नीचे दशमलव लगेगा तीन दो। हमेशा याद रखना है जब भी दशमलव की संख्या हो तो दशमलव के नीचे दशमलव लगाते हैं, तो जोड़ देंगे दो तीन दशमलव सात, तो ये आ जाएगा सात दशमलव तीन दो। अब जो है ये x बराबर सात दशमलव तीन दो और ये जीरो दशमलव चार जीरो नीचे आ जाएगा। अब जो है दशमलव दो अंक बाद नीचे भी है, दो अंक बाद ऊपर भी है, तो ये दशमलव से दशमलव कट जाएगा, तो ये मेरा सिंपल सा आ जाएगा सात सौ बत्तीस बटे चालीस। अब ये चार का ऊपर दे देंगे भाग, चार एकम चार।
पाँच छः सात बटे बचे तीन, चार आठ बत्तीस, एक बचा बारह हुआ चार तिया बारह, और नीचे जीरो है तो ये बटे हो गया दस, ऐसे लिख लो। अब ये जीरो खत्म होगा तो ऊपर क्या लग जाएगा, दशमलव लग जाएगा। जी हाँ, तो ये आ जाएगा अठारह दशमलव तीन और ये किसके बराबर है, एक्स के बराबर है। तो इस तरह से दोस्तों ये मेरा जो है आंसर आ गया। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे।